नमस्कार, जय भारत का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप और निशा है आपके साथ। आपको बता दें कि सीएम नीतीश आज गया के समाधान यात्रा पर निकले हैं, गया जिले के समाधान यात्रा कर रहे हैं और आपको बता दें कि वहां पर योजनाओं की समीक्षा करेंगे। और नीतीश कुमार जिस भी जिले में समाधान यात्रा पर गए हैं या जा रहे हैं और वहां की योजनाओं की समीक्षा कर रहे हैं, लगातार विपक्षी दल के पार्टी बीजेपी उन पर निशाना साधने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। ऐसा कोई एक मौका नहीं छोड़ती है बीजेपी जिस पर वो नीतीश कुमार पर निशाना ना साध सके। और उसी को लेकर के नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने एक बार फिर से नीतीश कुमार पर बयान दिया है, उन पर निशाना साधा है और अपने निशाना साधते हुए बयान पर उन्होंने नीतीश कुमार से गया के विकास को लेकर के उन पर तंज कसा है और मांझी की मांग को भी नीतीश कुमार को याद दिलाया है, जिस पर जीतन राम मांझी ने गया के विकास को लेकर के मांग की थी। देखिए क्या कुछ कह रहे हैं विजय सिन्हा हमारे इस रिपोर्ट में।
माननीय मुख्यमंत्री जी, आप गया तो जा रहे हैं, लेकिन इसके पहले सरकार को गयासुर की प्रवृत्ति त्याग करना पड़ेगा। आज भी गया जिले के लोग भय एवं आतंक के साय में जीने को मजबूर है। मांझी जी ने हाल ही में कहा था कि उन्हें अगर मुख्यमंत्री पद से हटाया नहीं जाता तो तपोवन को वो बोध गया से सुंदर वन देते। मुख्यमंत्री जी, कम से कम मांझी जी का वादा तो पूरा कर दीजिए। सूचना मिली है कि आप बांके बाजार प्रखंड क्षेत्र में भी जाएंगे। मेरा आग्रह है कि इसी प्रखंड में तेरह दिनों से करकराती ठंड में धरना पर बैठे सैकड़ों आंदोलनरत किसानों से आप मिलें और उनकी समस्या को दूर करें। लेकिन पूरी उम्मीद है कि आप इस आंदोलन में किसानों से मिलेंगे नहीं, क्योंकि किसानों को लेकर आपकी उपेक्षा और घृणा जग जाहिर है। बक्सर में भी आपने किसानों से मिलना उचित नहीं समझा था, फिर किस बात का समाधान आप निकाल रहे हैं? कृपया इस पिकनिक को समाधान यात्रा का नाम देना बंद करें। मुख्यमंत्री जी, पिकनिक से समय निकालकर गया में नगरीय सुविधाओं का अभाव, गया मेडिकल कॉलेज की खराब स्थिति, ध्वस्त कानून व्यवस्था पर ध्यान दीजिए। और कब तक मगर मगध यूनिवर्सिटी के बच्चों का भविष्य अंधकार में रखिएगा? उसके रिजल्ट नहीं निकल रहे हैं, शैक्षणिक वातावरण के लिए प्रोफेसर टीचर नहीं मिल रहे हैं और उनके सत्र जो विलंब हो रहा है उसको तो व्यवस्थित करिए। मुख्यमंत्री जी, शिक्षा पर ध्यान दीजिए, क्योंकि आपके शिक्षा मंत्री शिक्षा पर ध्यान कम, जातीय और धार्मिक उन्माद फैलाने में ज़्यादा लगे हैं। शिक्षा से लोगों को ध्यान बटाने का खेल खेलने में लगे हुए हैं। आप इसको प्राथमिकता में लेना चाहते हैं तो उन बच्चों से जाकर के मिलिए और उस बच्चों के दर्द को, समस्या का समाधान करिए।
माननीय मुख्यमंत्री जी, गया शहर को आप भी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की तरह वाराणसी का कायाकल्प जिस तरह से किया गया, आप भी गया का सौंदर्यीकरण कराएं। ये पूरे विश्व का तीर्थ स्थल है। आप गया की पावन धरती पर कदम रखे हैं तो कम से कम अपने गयासुर की प्रवृत्ति को त्याग कर गया के हित में, गया की जनता के लिए कुछ तो घोषणा करें, कुछ तो बेहतर वातावरण बनाने का एक माहौल खड़ा करें। माननीय मुख्यमंत्री जी, भुसुंडा में स्टेडियम के वादे का क्या हुआ? गंगा जल योजना से आपने हजारों करोड़ रुपयों का फिर बंदर बांट कर दिया। हर घर गंगा का जल पहुंच नहीं रहा है। आप इसकी भी तो पूरी तहकीकात और जानकारी ले लें। गया के लोगों से आप उसकी समस्याओं को आप सुनें और उसका समाधान करें।